नरेंदर मोदी जी को, क्योंकि उनकी विजन का हिस्सा है, जो उन्होंने नेले लिया भारत रत्म से नवाजा है, तीन अवार्ड दिये गए हैं, खास्तोर से चौधी चरण सिंग जी को जो सम्मानित किया है, बहुत बड़ा संदेश, पूरे देश में गया है, देश की भाव जोना और चिक्त्र को बेखोबी समस्ते हैं और जानते हैं, बहुत समय से गाओं के लोगों में एक टीज थी, कि उनके बीच के विक्ति, इतने बड़े राजनीता, बड़े-बड़े पदों पे रहते वे, उनके लिए जिनोंने जीवन परियंत संधर्श किया, एतियास एक निर्ने लिए, जिनका प्रभाव आज भी कमेरा वर्ग, किसानी और मजदूरी कर रहे हैं, लोगों पर पढ़ता है, चोदी चरन सिंग जो आज तक कोई भी पूज की सरकार नहीं कर पाई, वो फैसला बेबाकी से, लरेंदर मोदी जी के विजन से और प्रयासों से और उनक उनकी हिम्मद बढ़ाने का पैसला आज भारी सरकार में लिया है, पूरे देश में सभी चोदी साब को मानने वाले लोगों के लिए खुशी की पल है, मैं चोदी अजी सिंग जी को भी याद करता हूँ, ये उनका सपना था, और इसलिए मैं कहता हूँ दिल से, मोदी जी को विशेश तोर से धन्यवाद अरा बार, कि आपने आज चोदी अजी सिंग जी का अधूरा सपना पूरा किया, जैन जी इस फैसले को चुनावी बताया जा रहा है, चाहे वो चौदी चलन सिंग जी की बात करें, या पीवी नरसिमा राओ की बात करें, और खास तो अपने च चुनाव हारे हो, जीते हो, मैं गडबंदन में जा रहा हूँ, कितनी सीट मिल रही है, ये कोई मसला ही नहीं, आज को फैसला लिया गया है, जो पीडी दर पीडी याद रहेगा, चौदी चलन सिंग के वेचारिक दृष्टिकोन को, उनके संघर्ष्णों को, उनके किये कारियों को हमेशा जिन्दा रखने वाला फैसला है, और ये छोटी बाते हैं, अगर कॉंगरेस पार्टी का विदीवाज ये ब्याना है, मैं इस ब्यान की अलोजना ही कर सकता हूँ. अगरेस पार्टी के सरकार में कभी ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि राष्ट्र लोगदल की तरफ से ये एक लंबी मांग रही है, आज की बात नहीं है, और क्या आपको लग रहा है कि इस वक्त आप जिस तरीके से भार्टी जन्ता पार्टी या जो श्रीश नेतितर है उसको कुछ ही लोगों के मुखेदारा में रहे हमेशा से उन्हीं के हाथ में फैसले लिए गए है, उन्हीं के माद्यम से फैसले लिए गए है, और अब एक नए भारत में ये सारी चीज बदलती दिख रही है पहले कि मैं उनका भी स्वावित करता हूँ, जिन जिन ने समर्थन किया जो इस वैसले के साथ हैं, और जो चौदी साथ के लंबी यात्रा में, जीवन यात्रा में, उनके संगर्शों के साथ रहे हैं, उन सब को बदाई देता हूँ, ये अकेली कोई हमारी जीत नहीं, ये स आज मैं किस मूँ से इंकार करूं आपके सवावित, जो आपने बात पूछा के कॉंग्रिस में पहले निन्ने ने लिया जा, मैं तो अंदर से जानता हूँ, कितनी बार चौदी अजी सिंग जी के मन में बात उठी, कितने बार उनोंने प्रयास किये, बहुत मुश्किल से फ इंपोर्ट है, मैं जानता हूँ, कितने गदगद हुए थे चौदी अजी सिंग जिन्दा होते हैं, कितने परसंद होते हैं, यह मैं अच्छी तरह समझ सकता हूँ, मतलब यह जैंची यह मान लें कि अब आप बात के पार्टी के साथ, उनके शर्तों के अनुसार उनको जो करेंगे और तेना वुजिती में चुनाओ को देखिए आज कोई शर्त और सीड और चुनाओ की बात करना, आज के दिन के मैचों को छुट